सागर में दो दिन तेज गर्मी होने के बाद फिर मौसम में बदलाव देखा गया है तेज हवाओं के साथ हलकी बूंदा बांदी हुई जिसमें गर्मी सराहत मिली साथी मौसम भी सुहावना हो गया शहरवा से भी इसका आनंद लेने के लिए खुले में घूमते हुए नजर वहीं एलिवेटेड कोरिडोर और तालाव किनारे घाट पर भी लोग पहुँचे दरसल रविवार के सुबह जहां तेज हवाएं चली तो दोपहर के बाद आसमान में बादल चाएं शाम होते होते बूंदा बांदी भी होई स्थानिय मौसम विग्यान कींदर के अनुसार शनिवार को अधिकतम तापमान 40.5 डिगरी दर्ज किया गया जबकि नियुंतम तापमान 24.7 डिगरी रहा जो सामाने से एक डिगरी कम है मौसम विग्यानिक ने बताया कि साइकलोन सरकुलेशन और ट्रफ लाइन होने के कारण पूरे प्रदेश में मौसम में बदलावाया है बादलो की आवाजवाही इसी की वज़ह से हो रही है हवा की देशा भी बदल गई है रविवार को मौसम में नमी हवा मंद होने और बादल चाने के कारण तापमान गिरा है अगले दो दिन बे मौसम ऐसा ही रह सकता है अधिक्तम तापमान 40 डिगरी के आसपास बना रहेगा कि आवार को मत तापमान 90 डिगरी कारण समय है रहे हो वज़ह बना थ Regen को मौसम अवार कर दो प्रिख में तापमान 111 था प्सक्तम तापमान 10 हुआय स्वाल को मौसम थामान 10 हुआबर मौसम बेस्वार को मौसम स्वापमान आप्सकी आफैर लाग। बोटल दे ग्राइंड पालेस बनाए अपने एक खुब सूरत पा यद्गार पलो को और भी खास दा ग्राइंड पालेस के परिने बंदन के साथ स्वाधिस हमारों वा पाइटियों को खास बनाने के लिए मनमोहक साथ सज्जा के साथ स्वाधिस्ट खाने का जायका लीचे हमारे प्योर वेज केटरिंग के साथ शाल पार्किंग एरिया सीजी टीवी से सुरक्षित कैंपस हमारा पता है होटल दा ग्रेंड पैलेस साइबाटिका के पास वोपाल रोड सागर मद्रदेश झाल पास वोपाल पास वोपाल साथ